सब्सक्राइब निकलता है और अब में इसको लूंगी थोड़ा जितनी कॉंटिटी लेनी चाहिए उसे थोड़ी कम ले रहे हैं क्योंकि यह ब्लेंड नहीं होगा अच्छे से तो पहले यह जितना आया है उतना ब्लेंड हो जाए दन हम इसको कूरी पानेते मिलेंगे यह ज़िली मैं टैपिंग मोशन में रहते हूं संस्क्राइन के साथ विकर वो टॉपलेर होनी जहिए आपको इसको स्किन के अंदर गुसाने के ज़रूद नहीं होती है बड़ इसको मुझे मसाज करना बटता क्योंकि यह ब्लेंड नहीं होता यह ब्लेंड नहीं होता है यह ब्लेंड नहीं होता है अब नहीं होता है अब इसको अब इसको अभी विंटर में यूस करने वाली है यह ने लास्ट मिंटर की साथ नहीं हरीदा था यह इतना अनकमफेटीब था क्योंकि इसके साथ काम करना बड़ अमुश्किल था तो विंटर्स में ही इसको यूस कर सकते हैं, ड्राय स्किन वाले परफेक्टली उसकर सकते हैं, मेट ओली स्किन वाले, येलो, स्टार्ट पीलिंग ओफ अल्रेडी, अल्रेडी इसके साथ क्या काम करेंगे, सेम इशू, ये बात नहीं है, मैं थोड़ा इसको ठीक करने की कोशिश करते हूँ, इसको अपने खुद के बैठने की कोशिश करते हूँ, हलका सा इसके अपने खुद के बैठने के बाद, ये बहुत बुरे से पील होगा है, अब मुझे ये ठीक करना होगा, and now you know, कि मैंने ज्याद को अज़ी क्यों नहीं दी, so this is how it works, इसका दैमों तो हहाँ पर बाता हूँ, Hello world, nice day, welcome back to my channel, अगर अपने जाल पने हो, तो इसे सब्सक्राइब कर देना, उसके साथ में बेल बुटन युगा उसको भीट कर देना, so that कोई वीडियो हाँगी तो आपने नोटिफिकेशन आजएगा, so by the demo you have already seen, we are gonna talk about Mama Earth Ultra Light Indian sunscreen with carrot seed and turmeric, this retails for Rs. 4.99 Rs. obviously, we have discounts on website so you can check it out, so it said it is paraben and silicon free, dermatologically tested and for Indian skin, and it weighs 80 grams, 80 grams की तूब है ये, and I can see I have already gone through, like यहाँ पर पहुँच गया ये, हाफ हो गया है, इसका best part ये है, कि SPF 50 & PA++ है, तो आप थोड़े लंबे टाइम के लिए protected रहते हो, और सारी UVA & UVB rays से protected रहते हो, but the problem is, it's blending, ये इतना difficult है blend होने में, और उसके उपर से ये peel off हो जाता है, जैसे आपने demo में देखा, तो मैं तो इसे face नहीं यूज कर पाई, इसी मेरे पास एक साल हो गया है, thank god, कि ऐसे products की 2-3 साल की shelf life आती है, तो अभी मैं क्या कर रहे हो, क्योंकि ये है, मैं तो sunscreens लेती रहती हूं, अब जो suit नहीं हो रहा है, मैं यूज नहीं कर सकते हूं, तो मैं यूजली उनको body पे यूज करना start कर देती हूं, तो अभी मैं इसको अपने legs पे, feet पे and hands पे यूज करती हूं, क्योंकि इसके लावा मुझे कुछ देखता नहीं, जैसे ये हमारे sunscreen है, and यहां ये melt होने में कितना easy लग रहा है, तो मुझे भी ऐसे ही लगा था, जब first time मुझे ऐसे लगा, कि यह तो easily blend हो गया, तो यह body पे ऐसे ही blend होता है, तो मैं इसको अपने feet and hand पे यूज कर रहे हूं, but face पे, you know, कि अब कैसे का करता है, so I like the fact that this is plastic positive, and this is cruelty plea, and you know, all of that stuff, a good brand stuff, but the main objective of the sunscreen, of applying on the face, has failed for me, but I believe, the texture, dry skin logo पे बहुत अच्छे से जाएगा, तो जुन लोगों की dry skin है, वो इसको जुरू try कर सकते हो, जब ही discounts पे हो, sales पे है, but new year पे और Christmas पे आपके पास बहुत सारे offers आएगे, तो उसमें आप यू try कर सकते हो, I'm talking about the dry skin people, not for normal skin, not for oily skin, oily skin वाले तो करते ही बिल्कुल दूर हो जाना, अगर आप फेस के लिए ले रहे हो, तो यह आप नहीं ले से, So this is all about the sunscreen, I hope आपको रिए अच्छा लगया होगा,